Hello दोस्तों, khempur repair YouTube channel में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत swagat hai। दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे पास ये एक पेनॉन कंपनी का USB card है, लेकिन ये जो कार्ड है दोस्तों ये कुछ अलग टाइप का है। इस तरह का कार्ड आपने अभी तक नहीं देखा होगा। आप देख सकते हैं कि इसका जो डिजाइन है वो आप देख सकते हैं कि ये और USB card के मुकाबले थोड़े अलग टाइप का है। उसकी वजह दोस्तों ये है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो बीटी कार्ड। तो आज हम इस पर ही बात करने वाले हैं, इसको यूज करने का सही तरीका और इसका price दोनों आपको बताने वाला हूं। चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हमें इसका जो ये लेमिनेशन है इसको यहाँ पर कट करना है। यहाँ पर एक कैंची ले लेता हूं और इससे हम क्या करते हैं कि यहाँ पर जो इसका लेमिनेशन है उसको हटा देते हैं, ठीक है। और दोस्तों इसमें आप जो ब्लूटूथ कार्ड यूज करते हैं जो कि मार्केट में मिलता है, तो देखिए कुछ इस टाइप का जो कार्ड होता है, ठीक है, कंपनी सेम है, जो इस टाइप का कार्ड होता है इस वाले कार्ड से ये कार्ड ज्यादा अच्छा है। और क्यों अच्छा है यही आज हम बात करेंगे। इसको ओपन कर लेता हूं और देखते हैं कि इसके अंदर हमें क्या-क्या मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले तो आप देख लीजिए कि एक कार्ड है और फिलहाल कार्ड काफी बढ़िया और बड़ा है, ठीक है। जो अपने नॉर्मल कार्ड होते हैं उससे आप देख सकते हैं कि ज्यादा बड़ा है। और इसके साथ यहाँ पर वायर्स हैं और वायर्स भी थोड़े ज्यादा हैं और एक रिमोट है। और रिमोट भी आप देख सकते हैं कि रिमोट जो है वो भी थोड़े अलग टाइप का है और थोड़ा बड़ा भी है, ठीक है, क्योंकि इसमें फंक्शन ही ज्यादा है। इसको हम हटा देते हैं यहाँ पर। अब बात करते हैं सबसे पहले देखिए जो इसमें लीड है वो कौन-कौन सी है। देखिए एक आप देख सकते हैं 2 वायर वाली है, ये 3 वायर वाली है, ये 4 वायर वाली है और ये एक अलग से लीड है जिसका यहाँ पर जैक भी आप देख सकते हैं कि थोड़ा बड़ा है, ठीक है। इस वाली लीड से, इस वाली जो ये स्टिप है इससे इसका जैक काफी बड़ा है, यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास वायर है, इसके साथ रिमोट है। यहाँ पर इसमें आप देख सकते हैं सील लगी हुई है, इसको हम खींचते हैं तभी ये रिमोट काम करेगा। अब बात करते हैं इस कार्ड की। तो देखिए इस कार्ड में हमें क्या-क्या मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं USB भी है, MP5 है, FM है, ब्लूटूथ है, टीएफ कार्ड सपोर्ट करता है, इसके साथ डिजिटल Video Player भी है ये। तो इसमें क्या है दोस्तों कि आप USB चिप को लगा करके आप इसमें वीडियो देख सकते हैं और इसकी जो वीडियो है उसको आप अपने टीवी पर चला सकते हैं, अपनी एलईडी, एलसीडी वगैरह पर देख सकते हैं। मतलब ये इसमें काफी अच्छी, अच्छी चीज लगी मुझे। और जो हमारे ये वाले नॉर्मल कार्ड होते हैं वो देखिए कुछ इतना बड़ा होता है, ठीक है। सामने से देखने पे तो आपको सेम लग रहा होगा, लेकिन जब हम इस साइड को देखेंगे तो आप देखिए कितना ज्यादा फर्क है दोनों में, ठीक है। तो दोनों में आप फर्क देख सकते हैं।
और यही वजह है कि मुझे ये कार्ड ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर जो है दोस्तों एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि दोनों के रिमोट में देखिए कितना फर्क है। ये नॉर्मल वाले ब्लूटूथ कार्ड का रिमोट है और ये इस कार्ड का, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दोनों में कितना ज़्यादा यहाँ पर फर्क है। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं दोस्तों कि इसमें जो इसके फंक्शन वगैरह हैं वो कैसे कैसे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं तो दोस्तों देखिए जो पहला वाला जैक है ये ऑडियो इनके लिए है, यहाँ पर आप ऑडियो को देंगे। ठीक है, इसके अंदर अगर आप ऑक्स वगैरह की ऑडियो इसमें देना चाहते हैं तो इससे देंगे और रिमोट से कंट्रोल कर सकते हैं। ये हमारी ऑडियो आउट के लिए है, अगर आपको इससे एम्पलीफायर वगैरह चलाना है या फिर चौवालीस चालीस का बोर्ड चलाना है, होम थिएटर कुछ भी चलाना है तो उसके लिए ये वाली ऑडियो है। या आपको मान लीजिए एलईडी चलाना है, ठीक है, तो एलईडी के लिए भी ऑडियो को आपको यहीं से देना है। ठीक है, कार्ड के अंदर देने के लिए ये वाला जैक है और कार्ड से ऑडियो लेने के लिए ये वाला जैक है। इसके बराबर में जो जैक है रेड कलर का आप देख सकते हैं, तो ये इसका पावर का जैक है। और यहाँ पर जो ये वाला जैक है ये इसका वीडियो का है। ठीक है, इस पर आप लगाएंगे तभी आपको इसके इस कार्ड से जो है वो वीडियो मिलेगी। लेकिन यहाँ पर एक चीज और है जिस पर आपने ध्यान अभी नहीं दिया है। देखिए ground five volt slash plus बारह वोल्ट, ठीक है, तो ये यहाँ पर दो चीजें लिखी हैं, फाइव वोल्ट भी है बारह वोल्ट भी है। अब आप इसको कैसे यूज करेंगे, मान लीजिए इस पर फाइव वोल्ट भी लिखा है बारह वोल्ट भी, तो इसका मतलब क्या ये है कि ये फाइव वोल्ट से बारह वोल्ट तक चलेगा? तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप इस पे फाइव वोल्ट से ज्यादा की सप्लाई देंगे तो ये तुरंत खराब हो जाएगा। अगर इसका मतलब ये है कि आप इसको फाइव वोल्ट से बारह मतलब ऊपर जब ही चलाएंगे जब आप इसमें बारह वोल्ट की सप्लाई के लिए कुछ रेगुलेटर कंट्रोलर वगैरह कुछ लगाएंगे। ठीक है, तो उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर जो ये आप देख सकते हैं जो जगह दिख रही है, यहाँ पर आपको सेवन एट जीरो फाइव नंबर का जो आईसी आती है, तीन लेग वाली छोटी वाली जो कि वोल्ट को रेगुलेट करती है, तो वो वाली आईसी आप यहाँ पर लगाएंगे तो यहाँ पर वो क्या करेगी, फाइव वोल्ट कर देगी बारह वोल्ट के, तब आप इसको यूज कर सकते हैं। मतलब इसको बारह वोल्ट से तब चला सकते हैं। आप डायरेक्ट बारह वोल्ट की सप्लाई देंगे नहीं चलेगा, खराब हो जाएगा। डायरेक्ट आपको चलाना है तो आपको इसको फाइव वोल्ट की सप्लाई यहाँ पर देना होगी। और इसका जो सप्लाई वाला जैक है वो आप देख सकते हैं कि अलग टाइप का है, इससे आप पहचान सकते हैं कि ये आपके सप्लाई पर लगना है, क्योंकि ये जो है ये बड़ा है और ये बराबर वाला वीडियो वाला जो है वो छोटा है। ठीक है, तो इस तरह से आपको इसकी सप्लाई देना है। और वीडियो के लिए तो मैंने बता दिया ग्राउंड और ये सीवीबीएस जो है ये वीडियो वाला प्रिंट है। ठीक है, यहाँ पर आप लगाकर इससे वीडियो ले सकते हैं। दोस्तों ये कार्ड काफी ज्यादा अच्छा है, आप इसको फाइव वोल्ट से यूज कर सकते हैं, मतलब बहुत ही कम पावर लेता है और आप इसको कहीं भी आसानी से ले जा सकते हैं, कैरी कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही छोटा भी है। आप इसको अपने पॉकेट तक में रख सकते हैं।
और दोस्तों इसके कनेक्शन कैसे करते हैं, आप इसको अपने किसी सिस्टम में कैसे लगाएंगे, इस पर मैं नेक्स्ट video बनाऊंगा जिसमें आपको मैं इसको इसको फिट करके दिखाऊंगा, क्योंकि आ, मैं खुद इसका यूज करूंगा और इसकी इसकी जो क्वालिटी है उसको देखूंगा कि कैसा वर्क करता है। दोस्तों मैं आपसे बस यही कहूंगा कि आप इस कार्ड को ऑफलाइन लें तो आपको सस्ता पड़ेगा, ऑनलाइन लेंगे तो आपको थोड़ा महंगा पड़ेगा। ऑनलाइन में तो आपको पता ही है कि रेट कैसे होते हैं, ठीक है। तो आप ऑफ, ऑफलाइन लें, अपने आसपास की मार्केट से लें, क्योंकि मैं आपसे इसलिए बोल रहा हूं आसपास की मार्केट से लेने को, क्योंकि दोस्तों इस कार्ड की आपको कोई गारंटी नहीं मिलेगी। ये चीज आप ध्यान रखें, आपको इसकी कोई गारंटी नहीं मिलेगी। तो आप इसको अगर चेक करके लें, अगर आपके जो शॉपकीपर हैं अगर वो इसको चेक करके देते हैं तो आपके लिए ये अच्छी बात है, ठीक है। अगर आप चेक करके नहीं लेंगे तो फिर आपको इसी तरह से बिल्कुल पैक मिलेगा। और चलिए दोस्तों मैं आपको इसको एक बार चेक करके दिखाता हूं और मैं खुद भी देख लेता हूं कि ये कैसा वर्क करता है, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर हमें स्ट्रिप को लगा देना है और इसको आपको सीधी तरह से लगाना है, ठीक है। ये चीज आप ध्यान रखना, खांचे की तरफ को आपको इसको लगाना है, उल्टी साइड को नहीं लगाना है, ठीक है। और जो प्लस वाली वायर है उसको मैं यहाँ पर निकाल लेता हूँ और माइनस वाली वायर को, ठीक है। और हम इसमें ऑडियो वगैरह की वायर नहीं देंगे, पहले मैं ये देखता हूँ कि इसमें पावर जो है वो कैसी आती है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक बैटरी का यूज करूंगा। और दोस्तों ये जो मेरे पास बैटरी है ये आप देख सकते हैं कि ये बैटरी फोर वोल्ट की है, ठीक है। और इसको लगाने से पहले मैं यहाँ थोड़ा सा इसको ऊंचा कर लेता हूँ इस साइड को, जिससे कि ये जब मैं इसकी वायर लगाऊं तो आपको थोड़ा सा ये दिख भी जाए, इसमें पावर आती हुई, ठीक है। तो अब चलिए मैं इसकी जो पावर है उसको बैटरी से देता हूँ और देखते हैं कि ये जो है वो कैसा वर्क करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं प्लस पर प्लस लगाऊंगा। आप जब भी वायर लगाएं तो इसके जो वायर हैं उसका ध्यान रखें, इसके जो कनेक्शन है वो रॉन्ग ना करें, ठीक है। प्लस पर प्लस, माइनस पर माइनस, ठीक है। तो यहाँ पर शायद अभी सही से नहीं लगा है ये, और देखिए, ठीक है, इसमें पावर आ गई है हमारे बैटरी से और अभी इसमें अभी ऑन नहीं हुआ है। मुझे लगता है बैटरी चार्ज नहीं है। देखिए ब्लिंकिंग कर रहा है, इसका मतलब बैटरी चार्ज नहीं है, ठीक है। ऑन हो रहा है अच्छी तरीके से, ठीक है। लोडिंग ले रहा है, लेकिन अभी इसमें कोई यूएसबी चिप नहीं है, मतलब किसी भी चीज से कनेक्ट नहीं है, इसलिए अभी ये ऑन नहीं हो रहा है, ठीक है। सिर्फ लोड लिखकर आ गया है। बाकी मैं इसको नेक्स्ट वगैरह करके देखता हूँ कि शायद ये होगा या नहीं होगा। तो अभी आप देख सकते हैं कि एफएम इसमें लग गई है, ठीक है। और इसको नेक्स्ट करते हैं तो देखिए ब्लूटूथ इसमें ऑन हो गई, ठीक है। तो कार्ड जो है हमारा ठीक तरीके से काम कर रहा है। हमारा जो नेक्स्ट video है आने वाला उसको आप जरूर देखें। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। तो दोस्तों ये जो मुझे मिला है ये मैंने ऑफलाइन लिया है, ऑनलाइन नहीं लिया। ऑफलाइन जो मेरे यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक की शॉप है, मार्केट है, वहां से लिया है। तो ये मुझे मिला है लगभग दो सौ अस्सी रुपए का। और मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये जो है मार्केट में अब से एक दो साल पहले इसका रेट पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ रुपए था, अब इसका रेट बिल्कुल आधा हो गया है, मतलब काफी ज्यादा कम हो गया है। पहले रेट ज्यादा थे और अब कम है। तो दोस्तों बस यही आपको बताना था, इस कार्ड की जानकारी देना थी। हमारा जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें मैं आपको इसके कनेक्शन करके दिखाऊंगा, इसको लगाने का सही तरीका बताऊंगा कि कैसे आप इसको आसानी से लगा सकते हो और आपको चलाकर भी दिखाऊंगा, इसके वीडियो भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो आप हमारा आने वाला वीडियो देखें। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो जब मैं डालूंगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.